एक सवाल था यूक्रेन में जब युद्ध चल रहा था तो भारत के जो वहां पर चात्र थे उन्हें सुरक्षित रूप से वापस भारत लाया गया ये एक दिल्धे लाने वाला किस्सा था इसमें आपने हॉस्टिलिटी रोकने के लिए परसनल हस्तक्षिप किया था परसनल सुनने में आया है तो इसके बारे में कुछ बताएंगे देखिए युक्रेन की चर्चा जड़ा जादा हुए लेकि मैं चवदा से रिगाशी कई घटना है अगर आपने एक सुष्वा स्वाराज जी का एक इंटल हुए आप देखिए कि कैसे यमन में से हमने हिंदुस्तान के लोगों को लाए और साओधी किंग के साथ मैंने बात करकर के उनसे का भी मुझे वहाँ यमन से लोगों को लाना है तो आपका बंबार्डिंग चल रहा है हम कर रही पा रहे हैं कैसे मदर करेंगे तो उननों का कुछ समझ दीजे मुझे और सुष्मा जी ने अपने इंट कि अबार्डिंग नहीं होता था और उस समय हम हम हवाई जहाज में हमारे लोको को निकालते हैं यह मन से करीब 5,000 लोको हम लाए थे उसी प्रकार थे उक्रेयन मेरा उक्रेयन से भी इतना ही घनिष्ट नेता है मेरा रोश्या से भी इतना ही घनिष्ट नेता रहा है दोनों कि यह साथ मैं बहुत मित्रता पूनत मेरा रहा है मैं पबली के लिए राष्प्रदी पुतिन को कह सकता हूं कि युद्ध का समय नहीं है मैं उक्रेयन को भी कह सकता हूं पबली कि बात्चीत के रास्ते पर ही जाना चाहिए और इसके कर अगर मेरी क्रेडिबिलिटी है और कि मैं वह भारत के इतने लोग और नावजवान नचे मैं अगमान चाही है और मुझे आपकी मदद क्ची ए और मैं आप क्या मैं वश्यतक कर साथतों और मैं आप क्या मैं इतनी त productivity है आप अवता कि आप इतना मेरी मदद की जये उन्नों अगमाने चाही ढेजिए ओना रहा अगला है